नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए आज हम सभी अरुचि को दूर करने के कुछ एक gharelu nuskhe के बारे में जानते हैं। जी हाँ, ऐसी होममेड रेमेडीज जो कि आपके अरुचि की समस्या को दूर कर देती हैं। काली मिर्च आधा चम्मच, तवे पर भुना हुआ जीरा एक चम्मच, सेंकी हुई हींग चने की दाल के बराबर, अनारदाना सत्तर ग्राम और सेंधा नमक स्वाद के अनुसार लेकर के इन सबको पीस लेना है। यह स्वादिष्ट अनारदाना चूर्ण बन जाएगा। इसको खाने से अरुचि नष्ट हो जाती है तथा मन प्रसन्न हो जाता है। सेंधा नमक और काली मिर्च के साथ फालसे खाना अरुचि नाशक सफल प्रयोग है। जी हाँ, तीन ग्राम पुदीने में जीरा, हींग, काली मिर्च और मामूली नमक डालकर पीने से पेट दर्द और अरुचि में लाभ होता है। किसी अच्छे मिष्ठान भंडार अथवा नमकीन विक्रेता के यहाँ बिकने वाली मोठ की दाल खाने से अरुचि दूर हो जाती है। धनिया, छोटी इलायची और काली मिर्च सबको बराबर मात्रा में लेकर पीसकर चौथाई चम्मच घी और चीनी में मिला करके खाने से अरुचि दूर होती है। अरुचि यानी खाने पीने की इच्छा न होने पर एक कप पानी में स्वाद के अनुसार शक्कर, इमली और बारीक पीसी हुई कपड़छन चौथाई चम्मच भर करके काली मिर्च मिलाकर एवं छानकर हर रोज चार बार सेवन करने से अरुचि नष्ट होकर खान पान के प्रति अरुचि उत्पन्न हो जाती है। नाशपाती के रस में पीपल का चूर्ण डालकर पीने से अरुचि मिट जाती है। छः ग्राम खट्टे अनार का रस और बारह ग्राम शहद मिलाकर उसमें थोड़ा सा सेंधा नमक डाल करके पीने से असाध्य अरुचि रोग भी दूर हो जाता है। एक ग्राम से तीन ग्राम तक अदरक को छील करके बारीक बारीक कतर लें और थोड़ा सा सेंधा नमक अथवा रसोई में काम आने वाला साधारण नमक लगाकर भोजन से आधा घंटा पहले दिन में एक बार आठ दिन तक खाने से अरुचि दूर होकर भूख लगने लगती है, हाजमा ठीक हो जाता है और पेट की हवा साफ होती है। भोजन में सबसे पहले नमक और अदरक का सेवन अग्निदीपक, रुचिकारक, जीभ और कंठ शोधक है। पेट दर्द, आफरा, बदहजमी, पेचिश तथा कब्जनाशक भी है। अदरक और सेंधा नमक के मिश्रण पर कुछ बूंदे नींबू के निचोड़कर भोजन से पहले खाने से आफरा, गुल्म और उदरशूल नष्ट होता है। अजीर्ण नष्ट होकर के अग्नि प्रदीप्त होती है तथा भोजन में रुचि उत्पन्न होती है। इस प्रयोग से वायु, कफ, कब्ज और अमावत नष्ट होता है। अनार के रस में जीरा और शक्कर मिलाकर के पीने से अरुचि नष्ट हो जाती है। नींबू के रस में उसका दुगना पानी तथा लौंग और काली मिर्च का चूर्ण डालकर पीने से अरुचि में लाभ होता है। भोजन के समय एक ग्राम सोडा बाइकार्ब को 100 ग्राम जल में मिला करके उसमें आधे नींबू का रस निचोड़कर पीने से अरुचि नष्ट होकर भोजन में रुचि बढ़ती है। हींग, नौसादर और सेंधा नमक हर एक को 10-10 ग्राम लेकर के 600 ग्राम पानी में खरल करें। उसके बाद एक साफ स्वच्छ बोतल में भर करके सुरक्षित रख लें। इसको 25 ग्राम की मात्रा में पीने से भूख न लगना और अरुचि में लाभ होता है।
देसी अजवाइन 250 ग्राम और काला नमक 60 ग्राम मिला करके किसी साफ स्वच्छ शीशी में डालकर ऊपर से नींबू का रस डाल दें। तदुपरांत इस बोतल को छाया में रख दें। जब नींबू का रस सूख जाए तब इसमें वापस से नींबू का रस डालें। इस प्रकार से सात बार नींबू का रस डालकर दवा को सुरक्षित रख लें। इसको दो ग्राम की मात्रा में भोजन के बाद खाने से अरुचि नष्ट होकर भूख लगती है। सोडा बाई कार्ब, सौंठ, छोटी पीपल, काली मिर्च और नौसादर हर एक को बराबर मात्रा में लेकर के चूर्ण बना लें। इसे डेढ़ चम्मच की मात्रा में दिन में तीन बार पानी के साथ खाने से अरुचि दूर होकर भूख लगने लग जाती है। जी हाँ दोस्तों, ये कुछ एक ऐसे तरीके थे, क्योंकि बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा जिनको अरुचि हो जाती है, खास करके गर्मियों में ये प्रॉब्लम ज़्यादा होती है, खाना सही से हजम नहीं हो पाता है, इसके साथ साथ भूख भी लगनी बंद हो जाती है। तो इसको दूर करने के लिए, अरुचि को दूर करने के लिए कोई भी खाना खाने जाते हैं आपको अच्छा ही नहीं लगता है, इसको दूर करने के लिए सबसे बेहतर औषधियाँ हैं ये। इनका प्रयोग करके आप अरुचि रोग को दूर कर सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।